नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके सामने बहुत ही शानदार केस लेके आया हूँ। पशु के ब्याने के पहले हमें क्या Symptoms देखने को मिलते हैं, हमें कैसे पता चलता है कि पशु ब्याने वाला है, यह सारी जानकारी आपको मैं इस video में बताने वाला हूँ। आप video को स्किप करके ना देखिए, video को पूरा देखिए। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन दबा लें। video पसंद आए तो video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। देखिए, मैं हर बार यही कोशिश करता हूं कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए प्रैक्टिकली video लाने की कोशिश करूं और मैं छोटी-छोटी चीज़ें बताने की कोशिश करूं। मेरी हर video आपको अच्छी नॉलेजेबल मिलेगी, इसलिए आप video को बिल्कुल स्किप करके ना देखिए, video को पूरा देखिए। मैं कोशिश करता हूं हर एक चीज़ बताने की, जैसे प्रैक्टिकली video मिल जाते हैं तो मैं उनको लाने की कोशिश करता हूं और आपको बताने की कोशिश करता हूं। तो आप video को स्किप करके ना देखा करें, video को पूरा देखा करें।
देखिए, मैं आपको पशु के ब्याने के पहले के लक्षण बता देता हूँ। जब पशु बच्चा देने वाला होता है तो उसमें क्या-क्या लक्षण देखने को मिलते हैं। देखिए, ये जो भैंस दिखाई दे रही है, ये देखिए, सबसे पहला लक्षण पशु को पतला गोबर या दस्त लग जाती है। ये देखिए, इस तरीके का पशु पतला गोबर करने लगता है। ये देखिए, इस तरीके का पतला दस्त लग जाता है। यह पहला लक्षण है। पशु के ब्याने के पहले पशु का गोबर पतला हो जाता है, पतला दस्त करने लगता है, बिल्कुल पानी जैसा दस्त करने लगता है। यह इसका पहला लक्षण है। मैं आपको प्रैक्टिकली बता रहा हूँ, जो प्रैक्टिकली करके देखा है उसके बाद ही बता रहे हैं। ये देखिए, इस तरीके से हमें पशु का पहला लक्षण मैं आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है भैंस, ये पशु के ब्याने के पहले ये पहला लक्षण है। पशु का गोबर पतला होने लगता है। ये देखिए, इस तरीके से पशु का गोबर पूरी तरीके से पतला हो जाता है। यह इसका पहला लक्षण है। उसके बाद के लक्षण मैं आपको बता देता हूँ ब्याने के पहले पशु क्या-क्या करता है, क्या Symptoms देखने को मिलते हैं। ये देखिए, मैं एक बार और आपको बता देता हूँ, पशु जब भी ब्याने वाला होता है इस तरीके से पतला गोबर देखने को मिलता है, पशु का गोबर पतला हो जाता है। उसके बाद हमें पता चल जाता है कि पशु बच्चा देने वाला है। इसके बाद में अगला Symptoms मैं आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए, ये जो पूंछ रहती है इसके दोनों तरफ इस तरीके से गड्ढे बन जाते हैं। ये देखिए, दबा के देखते हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हो जाते हैं और दोनों तरफ गड्ढे। ये देखिए, इसके बाद में यहाँ लिगामेंट, ये देखिए, ये दोनों लिगामेंट पूंछ के पास ढीले हो जाते हैं। ये देखिए इस तरीके से। और अगला Symptoms मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए, थन दिखा रहे हैं, इसमें दूध आ जाता है और दोनों थनों में ये देखिए टाइट हो जाते हैं और पशु दूध उतर आता है। ये देखिए, इस थन में पूरी तरीके से पशु के दूध आ जाता है, पशु पाना उतार देता है, दूध उतार देता है, ये भी इसका Symptoms है। और थन टाइट होने लगते हैं, ये देखिए इस तरीके से। और अगला Symptoms मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो नाभि रहती है इसके पास में पानी भर जाता है, थन से लगाकर नाभि तक पशुओं को हल्का हल्का पानी भरने लगता है। किसी किसी पशु को तो बहुत ज़्यादा पानी भी भरने लगता है और चमड़ी नीचे लटकने लगती है। यह इसका Symptoms है। इसके बाद पशु क्या करता है, सुस्त हो जाता है। ये देखिए इस तरीके से पशु चारा बिल्कुल बंद कर देता है या कम करने लगता है और बिल्कुल शांत खड़ा रहता है, बिल्कुल अलग। इस तरीके से पशु बिल्कुल चारा पानी बंद कर देता है या कम कम खाता है और अलग खड़ा रहता है। यह भी इसका एक Symptoms है। तो हमें इस कंडीशन में पशुओं को पूरी तरीके से डायग्नोस कर लेना है। उसके बाद हम ये लक्षण, अगला लक्षण मैं आपको बता देता हूँ। पशु क्या करता है, ये देखिए बिल्कुल शांत खड़ा रहता है, सुस्त खड़ा रहता है इस तरीके से। और अगला Symptoms मैं आपको बता देता हूँ, ये देखिए पशु हल्के हल्के डिस्चार्ज देने लगता है। ये देखिए इस तरीके से तांते देने लगता है, जेरे देने लगता है। देखिए पशु इस तरीके से ख़राब रहेगा और ये जेरे देने लगता है, तांते देने लगता है। यह भी एक इसका Symptoms है। ये सारे Symptoms पशु के ब्याने के पहले हमें मिलते हैं। इस तरीके से हम यदि सही से डायग्नोस कर लेते हैं तो हम पशुओं को किसी तरह की छेड़छाड़ नहीं करते हैं और पशुओं के ब्याने के सारे Symptoms हमें पता चल जाता है और हम पशु मालिक को बता देते हैं। यह सारे Symptoms देख के हम पशु मालिक को बता देते हैं कि आपका पशु इतने समय में बच्चा देने वाला है। ये देखिए ये सारे सिम्टम, ये देखिए इस तरीके से पशु के दोनों पूंछ के तरफ बिल्कुल गड्ढे बन जाते हैं, गड्ढे बिल्कुल मुलायम रहते हैं, सॉफ्ट रहते हैं। एक बार और मैं आपको बता देता हूँ, ये देखिए, और इसके जो लिगामेंट रहते हैं पूंछ के पास के दोनों लिगामेंट इस तरीके से मुलायम हो जाते हैं। ये देखिए पूरे ढीले हो जाते हैं, पशु दूध उतर आता है। देखिए थन में इस तरीके से पशु का थन हो जाता है, दोनों चारों थन टाइट हो जाते हैं और थन के पास में, नाभि के पास में क्या रहता है, थन से और नाभि के बीच में पानी भरने लगता है और पशु जेरे देने लगता है। ये सारे Symptoms पशु के ब्याने के हैं। पशु पतला गोबर करता रहता है और पूरी तरीके से पशु सुस्त हो जाता है। उस समय क्या रहता है, पशु चारा खाना बिल्कुल बंद कर देता है। कुछ केसेस में पशु बैठ जाता है या शांत वातावरण में जाके अकेला अलग खड़ा रहता है। यह भी Symptoms हमें देखने को मिलता है। जब भी हमें ऐसा केस दिखे हमें सही से डायग्नोस करना है उसका। पशु मालिक क्या रहते हैं, जब भी पशु चारा बंद कर देता है तो पशु डॉक्टर को क्या करता है, इलाज के लिए बुला लेते हैं। तो हमें इस कंडीशन में पशु का इलाज नहीं करना है, हमें पशु मालिक को बताना है कि यदि आपका पशु चारा पानी बंद कर रहा है तो ये ब्याने वाला है, पशु बच्चा देने वाला है, ये बच्चा देने के सारे Symptoms है। इस कंडीशन में हमें इलाज बिल्कुल नहीं करना है। इस कंडीशन में यदि हम ट्रीटमेंट करते हैं तो पशुओं को बहुत ही ज़्यादा नुकसान होगा, पशु पशु मालिक को भी नुकसान होगा। इन दोनों समस्याओं से बचने के लिए हम इसका सही से डायग्नोस करना है और सही से डायग्नोस कर लेते हैं हम तो हम बिल्कुल पूरी तरीके से पशु मालिक को बता देते हैं। यह हमें पता होना चाहिए और यदि हमें ये पता रहेगा तो हम पशु मालिक को बता देंगे, जिससे कि पशु मालिक को कोई आर्थिक हानि नहीं होगी और पशु को भी किसी तरह का नुकसान नहीं होगा। ये सारे Symptoms हमें सही से डायग्नोस करके बाद बताना है। उसके बाद यदि हम पशु मालिक को बता देते हैं तो बहुत बढ़िया रहेगा और बहुत फ़ायदा होगा। धन्यवाद।